जय हिंद साथियों, नमस्कार, welcome to A.J smart Classes. कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? तो आज हम बात करेंगे कक्षा आठ विषय हिंदी मॉडल पेपर तीन की। हाँ साथियों, इससे पहले हमने मॉडल पेपर फर्स्ट और मॉडल पेपर सेकंड के वीडियो बना दिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहाँ पर आपको लिंक मिलेगी, वहाँ से जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। तो हमारे द्वारा आपको मॉडल पेपर करवाए जाते हैं कक्षा आठ के सभी विषयों के। क्यों करना जरूरी है मॉडल पेपर? तो आज मैं आपको रियल बात बताऊं साथियों, हमारे जो पेपर है आरबीएसई बोर्ड के कक्षा आठ के, वह इक्कीस मार्च से स्टार्ट हो रहे हैं। कब से? इक्कीस मार्च से। तो हमारे पास समय बहुत कम है। अगर हम किताबों को पढ़ने बैठेंगे साथियों तो हमें काफ़ी अधिक समय लगेगा, इसलिए कम समय में अच्छे तरीके से तैयारी करने के लिए हम पढ़ते हैं मॉडल पेपर, क्योंकि जो आपका पेपर बनेगा बोर्ड परीक्षा का वह इन्हीं मॉडल पेपर से बनेगा और इन्हीं में से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आज हम कर लेते हैं कक्षा आठ का मॉडल पेपर तीन। सबसे बेसिक सी जानकारी बताऊं तो पूर्णांक आएगा आपका अस्सी नंबर का, यानी कि जो पेपर होगा साथियों आपका अस्सी नंबर का होगा। बीस नंबर आपके क्या है विद्यालय द्वारा भेजे जाते हैं सत्रांक के रूप में, तो टोटल हंड्रेड नंबर हो जाते हैं। समय की बात करें तो ढाई घंटे में आपको पूरा पेपर करना होगा। ओके ठीक है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। सबसे पहले आपको पेपर में वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ऑप्शन वाले। तो प्रश्न नंबर एक बोलता है मनुष्य जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है, तो कब पड़ता है साथियों? इसमें आपका सा आ जाएगा ऋतु परिवर्तन का, यानी जैसे ही ऋतु परिवर्तन होता है साथियों तो हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है। ओके ठीक है। प्रश्न नंबर दो है यह सबसे कठिन समय नई कविता की कवयित्री है, तो कौन है इस कविता की कवयित्री? तो आपको याद रखना है जय जादवानी, जया जादवानी। कौन है? जया जादवानी। ओके ठीक है। प्रश्न नंबर तीन की बात करें साथियों, इसे भी ध्यान से देखिए, एक एक प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्रामीण महिलाओं ने साइकिल रूप में चुना, साइकिल के रूप में किसे चुना साथियों? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा द उपयुक्त सभी, यानी कि आजादी को भी चुना, स्वाधीनता को, गतिशीलता, सभी इसमें राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है। इसके बाद हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, लेखक बदलू को कहा करता था, तो क्या कहा करता था? तो आप इसमें लिख देंगे चार में स, बदलू काका। क्या साथियों? बदलू काका। प्रश्न नंबर पांच है सबसे पहले बनी सवाक फिल्म है, तो सबसे पहली सवाक फिल्म कौन सी बनी थी साथियों? इसमें द आ जाएगा आलम आरा, यानी पहली बोलती फिल्म। ठीक है। प्रश्न नंबर छह की बात करें कि प्रश्न नंबर छह बोल रहा है कि कृष्ण यशोदा से पूछते थे, तो क्या पूछते थे? इसमें आप लिख देंगे साथियों ब, चोटी बढ़ने के बारे में। क्या पूछते थे? चोटी बढ़ने के बारे में। प्रश्न नंबर सात है रामू पहलवान ने अपनी प्रतिद्वंदी को ऐसी पटकनी दी कि वह चारों खाने चित हो गया। रेखांकित मुहावरे का अर्थ लिखिए। चारों खाने चित हो जाना, इसका मतलब क्या है साथियों? इसमें आप लिख देंगे स वाला राइट हो जाएगा, पराजित हो जाना। क्या है? पराजित हो जाना। प्रश्न नंबर आठ है विशाल को मिठाई पसंद है, रेखा के शब्द का बहुवचन होगा। तो मिठाई का साथियों मिठाइयाँ होता है, तो इसमें आपका ब एकदम राइट आंसर हो जाएगा, मिठाइयाँ। ठीक है, इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको अति लघुरात्मक प्रश्न स्टार्ट हो रहे हैं, जो कि काफ़ी छोटे प्रश्न होते हैं, दो दो नंबर के। प्रश्न नंबर नौ बोल रहा है, कवि ने ध्वनि कविता में किसके माध्यम से आत्माभिव्यक्ति की है? तो किसके माध्यम से की है साथियों? तो आप इसमें लिख देंगे प्रकृति के माध्यम से। क्या लिख देंगे? प्रकृति। ये जो वर्ड है ना किसके, इसकी जगह प्रकृति लिख दे, फिर इसे रीड करें। कवि ने ध्वनि कविता में प्रकृति के माध्यम से क्या है, अभिव्यक्ति की है। तो प्रकृति आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ओके ठीक है। प्रश्न नंबर दस की बात करें, जिस प्रकार लघु में ता प्रत्यय लगाने से लघुता बनता है, इसी प्रकार ता प्रत्यय लगाकर दो नए शब्द बनाइए। तो एक तो साथियों आपका हो जाएगा सफलता। कौन सा हो जाएगा? सफलता में भी क्या लगा होता है? ता प्रत्यय लगा होता है, देख सकते हैं यहाँ पर। ओके ठीक है। और एक आपका हो जाएगा कुशलता। क्या हो जाएगा? कुशलता, इसमें भी ता प्रत्यय लगा हुआ है। तो हमें दो शब्द बनाने थे, दो शब्द इस प्रकार आप लिख देंगे, सफलता और कुशलता। ओके ठीक है। प्रश्न नंबर ग्यारह की बात करें, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, सीधे बोर्ड परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं। दिए गए जातिवाद संज्ञा शब्द का वाक्य में प्रयोग कर लिखिए। तो पुस्तक और गाय, तो पुस्तक से आप लिख देंगे इसमें मुझे पुस्तक पढ़ना अच्छा लगता है, और गाय का लिख देंगे गाय को भारत में माता कहा जाता है। ओके, वाक्य में प्रयोग करना है। अगर और भी कोई वाक्य आया आपको सरल सा तो वो भी आप लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर बारह की बात करें, साइकिल सीखने वाली महिलाएं रविवार को कहाँ एकत्र हुई थी? जो महिलाएं साइकिल सीख रही थी साथियों, वो रविवार को कहाँ एकत्र हुई थी? तो आप इसमें लिख देंगे किला कुरुची गांव में। कौन सा गांव था? किला कुरुची, किला कुरुची गांव में इकट्ठा हुई थी। कहाँ पर? किला कुरुची गांव में। ये गांव का नाम है साथियों, किला कुरुची। ठीक है, इसके बाद बात करें प्रश्न नंबर तेरह की, यह अजहू है छोरी, अजहू शब्द का क्या आशय है? तो अजहू शब्द का आशय आज भी। क्या लिख देंगे? अजहू शब्द का अर्थ क्या है? आज भी। ओके ठीक है। प्रश्न नंबर चौदह बोल रहा है, रंग बिरंगे कपड़ों को देखकर किसका मन ललचाया? तो किसका मन ललचाया था साथियों रंग बिरंगे कपड़ों को देखकर? तो आपको याद रखना है गौरैया का, जो आपका पार्ट है ना गौरैया वाला, तो उसका मन ललचाया था। किसका? गौरैया का। ठीक है, हिंदी में अगर आपने पाठ पढ़ा होगा तो आपको पता होगा। इसके बाद है सड़क सुरक्षा संबंधी कोई दो स्लोगन नारे लिखिए। तो आपको नारे लिखने साथियों, तो एक तो लिख देंगे आप, मैं आपको स्क्रीन बता देता हूँ, दुर्घटना से अपनी कीजिए रक्षा तभी होगी परिवार की सुरक्षा। दुर्घटना से अपनी कीजिए रक्षा तभी होगी परिवार की सुरक्षा। दूसरा लिख देंगे सड़क दुर्घटना से यदि है बचना तो हेलमेट अवश्य पहनना। तो ये दो स्लोगन आप लिख देंगे, और भी कोई आते हैं आपको तो वो भी आप लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बोल रहा है बलिदानी वीर किसी के साथ भेदभाव क्यों नहीं रखते? तो क्यों नहीं रखते साथियों? तो आप इसमें लिखेंगे बलिदानी वीर किसी के साथ भेदभाव इसलिए नहीं रखते क्योंकि उनका उद्देश्य स्वार्थ रहित होता है और वे देश से, देश को आज़ाद करवाना चाहते थे। ठीक है, प्रश्न नंबर सत्रह बोल रहा है साथियों, ध्यान से देखें कि निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द का प्रयोग करते हुए एक एक वाक्य लिखिए। तो चंद्रमा, जल, पृथ्वी, फूल। तो इसका मैं आपको बता देता हूँ, चंद्रमा का अर्थ होता है चांद, तो आप इसमें लिख देंगे वाक्य प्रयोग, चांद पृथ्वी का एक प्राकृतिक उपग्रह है। जल का अर्थ होता है पानी, तो आप इसमें लिख देंगे वाक्य प्रयोग, मटका टूट जाने से पानी बिखर गया। पृथ्वी का अर्थ होता है साथियों भूमि, वाक्य प्रयोग में लिखेंगे संजय हमेशा ही भूमि पर बैठकर भोजन करता है। ओके, ठीक है। इसके बाद प्रश्न नंबर अठारह की बात करें, तलवार का महत्व होता है म्यान का नहीं, उक्त उदाहरण से कबीर क्या कहना चाहते हैं स्पष्ट कीजिए। तो आप इसमें लिखेंगे, इस उदाहरण के द्वारा कबीर यह कहना चाहते हैं कि महत्व हमेशा मुख्य कार्य या वस्तु का ही होता है, अनावश्यक वस्तु के विषय में जानकारी प्राप्त करने का कोई औचित्य नहीं होता। जैसे तलवार की चमक और उसकी धार के पैनेपन को देखकर ही उसका मोल भाव किया जाता है, उसकी सुंदर म्यान को देखकर नहीं। ठीक वैसे ही साधु संतों के ज्ञान को महत्व देना चाहिए, उनकी जाति के बारे में नहीं पूछना चाहिए। बहुत ही शानदार बात कही है, बिल्कुल सही बात कही है कबीर जी ने, तो आप ये याद कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद प्रश्न नंबर उन्नीस बोल रहा है, या तो बच्चा राज कायम कर लो या मुझे ही रख लो, अम्मा ने कब कहा और इसका परिणाम क्या हुआ? तो आप इसमें लिख देंगे, यह अम्मा ने तब कहा जब बच्चों के द्वारा घर में उधम मचाने से भूचाल आ गया था। इसका परिणाम यह हुआ कि अम्मा अपना सामान बांधकर आगरा जाने को तैयार हो गई और अब्बा ने सभी बच्चों को कतार में खड़ा करके सख्त हिदायत दी कि अब कोई भी घर के काम को हाथ नहीं लगाएगा, यदि किसी ने भी घर का काम किया तो उसे रात का खाना नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो आप ये आंसर लिख देंगे। प्रश्न नंबर बीस की बात करें, बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था लिखिए। तो आप इसमें लिख देंगे, बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध अपनी पत्नी का संदूक चुपचाप खोलकर उसमें से पैसे निकालकर किया था। उन्होंने यह काम इतनी सफाई से किया था कि उनकी पत्नी को इसकी भनक भी नहीं लग पाई। ठीक है साथियों, सिंपल सिंपल सी बातें हैं, तो आप इसमें लिख देना। आपके ग्राम में स्वच्छ भारत मिशन का क्या प्रभाव पड़ा, तो इसका आंसर मैं आप पे छोड़ता हूँ साथियों। आपके गांव में खुद की सच्ची बात लिखी है कि जो स्वच्छ भारत मिशन चलाया गया है उसमें क्या क्या परिवर्तन हुए, क्या क्या प्रभाव रहा, तो आप इसमें लिख देना। यहाँ पर साथियों सप्रसंग व्याख्या करनी है, तो आपको ये इस प्रकार से दे रखे हैं, तो आप इसकी सप्रसंग व्याख्या कर ले, अथवा में से एक की ना आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। प्रश्न नंबर तीन में साथियों आपको क्या है, पैसेज पढ़ना है, यानी ये पढ़ना है गद्यांश, और नीचे दिए गए प्रश्नों के आपको जवाब देने हैं। ठीक है, फिर यहाँ पर बात करें साथियों शुल्क मुक्ति पे आपको प्रार्थना पत्र लिखना है। किस चीज़ पे? शुल्क मुक्ति पे। तो शुल्क मुक्ति यानी फीस माफ कराने के लिए आप इसमें लिख सकते हैं प्रार्थना पत्र। नीचे आएंगे पच्चीसवें क्वेश्चन में आपको दिया है बाल विवाह, आदर्श विद्यालय, वायु प्रदूषण, मेरा प्रिय खेल, इन सभी पर आपको क्या लिखना है, निबंध लिखना है, किसी एक पर, सभी भी नहीं लिखना है, किसी एक पर लिखना है। ओके, इस प्रकार आपका पेपर खत्म हो जाएगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो समय पर पाने के लिए और अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दे साथियों। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। अगर आपको ये PDF चाहिए और हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर आपको लिखा होगा whatsapp group ज्वाइन करें, तो आप whatsapp group ज्वाइन कर लीजिए, आप हमारे साथ जुड़ जाएंगे।
ताकि हम आपको जो मॉडल पेपर है सभी नए पुराने आपको वहाँ पर भेज सकें, ताकि आप उनसे तैयारी कर सकें। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।